हेलो एवरीवन, तो क्रिसमस आ रहा है तो उसके लिए तैयारियां तो ज़ोरों शोर से हो रही हैं। तो सबको अभी से ही एडवांस में merry Christmas. तो हम बनाएंगे आज क्रिसमस के कुछ अच्छे अच्छे cake और क्रिसमस से जुड़े हुए बहुत सारी चीज़ें। तो उसके लिए हम ले लेंगे दूध और उसमें डालेंगे शक्कर एक कटोरी और उसको एकदम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और उसे हम देखो ये इतना ही पतला होना चाहिए। ये देखिए, अब इसे हम एक कटोरी में आधा निकाल लेंगे। तो हमने इसे कटोरी में निकाल लिया है। ये मुझे थोड़ा लग रहा है तो हम थोड़ा सा और निकाल लेंगे, क्योंकि बच जाएगा तो चलेगा, मगर कम पड़ जाएगा तो फिर से ही हमें इसे ग्राइंड करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमने एक कटोरी शक्कर और दूध को एकदम अच्छे से मिक्स करके एकदम से अच्छा सा पेस्ट बनाकर निकाल लिया है। अब हम थोड़ा सा और दूध डालेंगे और एक कटोरी शक्कर, मतलब कि आधी कटोरी शक्कर और डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने से पहले इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे एक चम्मच के करीब हम इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप बटर भी डाल सकते हैं। और इसमें हम ग्रीन फूड कलर डालेंगे। तो ग्रीन फूड कलर मिल जाता है, जहाँ पे ऑरेंज कलर मिलता है वहीं पे मिल जाता है। तो इसे हम ग्राइंड कर लेंगे अच्छी तरह से, इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने इसमें फूड कलर एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम पाँच चम्मच के करीब मैदा लेंगे और आप चाहें तो इसको किसी और कप से भी मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो हमने मैदा लिया और आधा चम्मच के करीब हम खाने वाला सोडा लेंगे और एक चम्मच के करीब हम लेंगे बेकिंग पाउडर। उन सबको हम इसमें मैदे में डालकर इसे छान लेंगे तो वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। अब हमने जो पीसा था बैटर उसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा लगा हुआ है मिक्सर जार में उसमें थोड़ा सा दूध डाल के उसे भी अच्छी तरह से हिलाते हुए निकाल लेंगे। तो हमारा सारा का सारा कुछ भी वेस्ट नहीं होना चाहिए, उस हिसाब से हम इसे निकाल लेंगे। अब हमने जो बैटर पीसा था और जो हमने मैदे में मिक्स किया था उस मैदे को थोड़ा-थोड़ा डालेंगे इसमें और इसको अच्छी तरह से इस तरह से फेंटते हुए मिला लेंगे। तो हमें थोड़ा ही थोड़ा मैदा डाल डाल के इसको फेंटना है ताकि इसमें लम्स ना बने। तो देखिए हमने एकदम मिक्स कर लिया है। अब इसे हम एक cake मोल्ड में ट्रांसफ़र करेंगे। मैंने cake मोल्ड में पहले से ही बटर पेपर लगा दिया था, तो हमने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। इसे थोड़ा टैप टैप करेंगे ताकि जो भी इसमें बबल्स हों वो सारे निकल जाएं। अब हमने एक भगोले को थोड़ी देर के लिए गरम करने रख दिया था। अब उसमें हम cake बैटर डालेंगे और आधा घंटे के करीब इसे पकने में टाइम लगा है। देखेंगे चेक करके कि पक गया है। तो देखिए हमारा ये पक चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब इसके ऊपर हम ड्रॉ करेंगे क्रिसमस ट्री और इसे चाकू के मदद से इस तरह से कट कर लेंगे। तो आप चाहें तो इसे एक कागज़ पे मतलब ड्रॉ करके उसको भी इसके ऊपर लगाकर और आप उसके हिसाब से भी इसे कट कर सकते हैं, मगर मैंने इस पर हल्का हल्का सा ग्रीन कलर से इसे हम मैंने ड्रॉ किया और ड्रॉ करने के बाद इसे मैं अब इस तरह से कट करके आपको दिखा रही हूँ। तो हमें जिस तरह से कट किया है, मुझे थोड़ा सा आउट लगा है, इसके लिए मैंने इसे थोड़ा अपनी तरह से, अपने हिसाब से इसे कट किया है। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि अगर आपको इस तरह कट नहीं अगर समझ में आया तो आप इसे पहले एक पन्ने में बना लीजिए और उसके ऊपर रख कर और फिर बाद में आप उसे निशान लगाकर और कट कर सकते हैं। तो देखिए हमने एकदम अच्छे से इसको क्रिसमस ट्री को एकदम से अच्छे से cake में से कट करके निकाल लिया और ये जो हिस्सा है इसे हमें अच्छी तरह से निकालना है कभी, क्योंकि अभी इसका बहुत सारा काम है तो हमें इसे वेस्ट नहीं करना है। अब हम ये नीचे की तरफ से इसका इस तरह से कट करेंगे, नहीं तो वो निकल जाएगा। तो देखिए cake को हमने ट्री से एकदम से अलग कर लिया। तो देखिए हो गया ना हमारा एकदम अच्छा सा ट्री। अब ये जो भी पोर्शन हमने काट के निकाला है इसे हम अच्छी तरह से अभी संभाल कर रखेंगे। अब इसमें से हम स्टार निकालेंगे। तो देखिए जो cake का हिस्सा जो कट करके बचा हुआ था उसमें से हम इस तरह से कट करके स्टार से स्टार पीस निकाल लेंगे। तो देखिए ये हमारा कितना अच्छा सा स्टार निकल गया है। और इसे हम ऊपर की तरफ जो क्रिसमस ट्री में लगा हुआ रहता है स्टार, उधर एक लगा देंगे। अब जो हमने शक्कर और दूध का पेस्ट बनाया था वो अब हमें इसमें लगाने के काम में आएगा। तो हमने इसे अच्छी तरह से फेंट लिया। अब इसे हम एक पॉलीथीन में डाल देंगे। आप चाहें तो कोन में भी डाल सकते हैं।
मगर कोन में से ज़्यादा निकलेगा, इसके लिए आप पॉलीथीन में डालिए और जितना कट करना है उतना ही थोड़ा सा ही आपको कट करना है, क्योंकि ये लिक्विड है पूरा, नहीं तो फैलने लगेगा। तो हमने देखिए पॉलीथीन में डाला है तो हमने छोटा सा ही कट किया है इसमें। और इसे हम पूरा क्रिसमस ट्री के किनारे किनारे पर एकदम अच्छी तरह से लाइनिंग करेंगे इसकी हम। देखिए इतना ही पतला होना चाहिए, अगर इससे ज़्यादा पतला हो गया तो ये सारा का सारा बैटर नीचे की तरफ से बह जाएगा। अब इसमें हम थोड़े स्प्रिंकल लगाएंगे बॉल्स वाले। तो जितनी भी बाउंड्री है उस पूरी बाउंड्री पे हमें स्प्रिंकल लगा देने हैं। आपके पास अगर स्प्रिंकल नहीं है तो आप चाहें तो इसमें जेम्स भी लगा सकते हैं कलर वाले। अब हम पूरे स्टार को इस गोल से अच्छी तरह से पूरा कवर कर देंगे वाइट कलर का। देखिए अब इसमें हम एक स्टार बड़ा सा लगा देंगे। और बहुत सारे मेरे पास ये स्टार और हार्ट शेप और और भी फ्रूट्स थे, तो वो सब हमने क्रिसमस ट्री में जैसे लगा हुआ होता है ना, बनाना, फ्रूट्स, पाइनएप्पल, तो वो सब हमारे पास था, तो वो मैंने इधर इधर सब जगह पे लगा दिया है। देखिए एकदम लग रहा है ना पूरा। अब मैंने इसमें छोटे-छोटे कैडबरी बॉल्स मंगाए थे, उसे भी हमने टूथपिक की सहायता से लगाकर और इस, इसमें अटैच कर दिया है। अब ये खट्टी मीठी गोलियां हैं जिन्हें हम इसमें अच्छी तरह से लगाते हुए इसे सजा लेंगे। और क्योंकि लगना चाहिए ना एकदम रियल वाला ट्री लगना चाहिए, उस तरह से हम सजाएंगे तो ये हमारा एकदम बन के जब तैयार होगा तो ये हमारा एकदम लुक वाइज एकदम से क्रिसमस ट्री एकदम लगेगा। आपको लगेगा ही नहीं कि ये हमने घर पर बनाया है। तो जो ये शक्कर और दूध का जो घोल है उसी को हमें इसमें इस्तेमाल करना है और उसको टूथपिक के सहायता से बाउंड्री बनानी है उससे, और वही बाउंड्री के ऊपर हमें ये छोटी मोटी खट्टी मीठी गोलियों को लगाते हुए इसे हम सजा देंगे।
दोस्तों, आप लोग भी क्रिसमस में चाहे तो इसी तरह के cake को बना सकते हैं, स्टार बना सकते हैं, ट्री बना सकते हैं और बच्चे भी खुश हो जाएंगे। बच्चों का जो स्कूल में कभी-कभी प्रोजेक्ट रहता है और उसमें क्रिसमस थीम होता है, तो उसमें भी चाहे तो आप इसे बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। उनका प्रोजेक्ट एकदम अलग और सब बच्चों से अलग रहेगा और बेस्ट भी रहेगा। अब नीचे की स्टीम को हम ब्राउन कलर का करने के लिए इसमें चॉकलेट सिरप को लगाएंगे। तो देखिए, हमने उसी cake के जो cake का जो पोर्शन था बाहर बचा हुआ था, उससे हमने देखिए मोजे बनाए और हमने उसके बाद उसमें हमने बनाया बहुत सारे स्टार्स बनाए हमने और बहुत सारा गिफ्ट्स बनाया और स्नोमैन भी हमने बना दिया है। तो देखिए हमारे क्रिसमस का हर पार्ट, तो देखिए हमारा पूरा क्रिसमस ट्री और उसके साथ जो भी चीज़ें रहती हैं जैसे स्नोमैन और मोजे और स्टार्स, सब कुछ देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और हमने देखिए गिफ्ट्स पैकेट भी रखे हुए हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा सा बन के तैयार हो गया है। तो आप सबको मेरी तरफ से merry Christmas. वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। Merry Christmas. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Santa Claus is coming along, riding on his day. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Santa Claus is coming along, riding on his day. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.